करेंगे advanced java so is advanced java में हम आज कबर करेंगे servlet so servlet जैसे कि आपने पहले भी पढ़ा होगा बहुत बार लेकिन समझ में नहीं आया होगा लेकिन मैं इस वीडियो में बात करूँगा servlet का real use आपको servlet क्यों पढ़ना चाहिए what is the requirement of servlet आप servlet क्यों पढ़ोगे what is the need of servlet what is servlet, what is the need of servlet where you are going to use this servlet and why are you using this servlet मतलब कि अगर आपके पास servlet नहीं हो तो क्या आपका काम चल सकता है या चल सकता है so कैसे चल सकता है इस अभी के बारे में आज हम discuss करेंगे requirement क्या है servlet का और इसके पास क्या-क्या method है और कैसे इसे develop कर जकते है so basic introduction of the servlet आज हम बात करेंगे सबसे पहले बात करते है servlet introduction फिर servlet container क्या होता है servlet container के बाद हम बात करेंगे request and response of the servlet क्या होता है advantage of the servlet over the CGI क्या होता है servlet applet क्या होता है servlet versus applet servlet कैसे काम करता है एक प्लेट कैसे काम करता है दोनों में डिफरेंश क्या है प्योर डिटेल्स में हम आज इस वीडियो में समझेंगे सॉ लेट सस्टार्ट नाव सबसे पहले बादा करते हैं कि सब्लाइट इस इस सर्फर तो सर्ब्लेट होता गया इस टेकनिक के थुरू हम एक डाइनेमिक पेज क्रिएट करते हैं ऐसा पेज डाइनेमिक पेज जो पेज रिस्पॉंस ले सकता है और रिस्पॉंस वापस दे भी सकता है इस तरह के पेज जैसे कि आपने पढ़ा होगा HTML सो HTML से क्या होता है कि आप एक स्टाटिक्स अप्लीकेशन मना सकते हो यानि कि जो चीज़े आप अगर रखते हो वहीं आपको दिखेगा वो कोई स्पॉंस नहीं देश करता है वो हमेशा सेम टू सेम रहेगा टाइम टू टाइम चेंज नहीं हो सकता है तो HTML का ये सबसे बड़ा ड्रोवग है कि HTML एक स्टाटिक्स पीज क्रियेट करता है लेकिन सर्बलेट डैनेमिक पेज क्रियेट करता है जैसे कि आप बात कर सकते हो Google का, किसी banking application का, जिसमें कुछ आप input डालते हो और उसके basis पे कुछ output आपको देता है. तो यह क्या हो गया? Response लेना, response देना. तो इस तरह से आप communicate कर सकते हो servlet से, लेकिन आप HTML से communicate नहीं कर सकते हो. आप स्रिफ किसी चीज़ को represent कर सकते हो, किसी चीज़ को दिखा सकते हो through the HTML. So let's start now and discuss about servlet. So servlet is a server side application which runs on the server side of the web connection. तो आपको servlet के लिए आपके पास क्या होना चाहिए? आप server पे अपना hosting करोगे जब अपने project को, तो यह आपको dynamically response दे सकता है. जैसे कि अगर application की बात करें, तो आप YouTube दिखते हो. तो YouTube जब load होता है, तो one by one करके अपने page को represent करना शुरू करता है. आप अगर like करते हो, तो like एक बढ़ जाता है, एक घड जाता है. तो यह dynamically response कर रहा है. यानि कि जब भी आप action कर रहे हो, उससे कुछ फरेक नहीं पढ़ने वाला है. That is called static space. Okay, so हम बात करें कि just a applets. तो applets क्यों है? Aplet का क्या role है इसमें? So applets क्या होता है? कि यह भी एक servlet की जैसा ही होता है. यह भी एक browser से run होता है. लेकिन इसके पास एक ऐसा drawback है कि इससे आप क्यों system application ही generate कर सकते हो, बना सकते हो. यह आप server पे dynamically नहीं बना सकते हो. तो इसका भी एक बहुत बड़ा disadvantage है. लेकि परले ते इसके बारे में कि just a applets dynamically extend the capability of the functionality of the browser similarity and servlet dynamically extend the functionality of the server. तो यह काम करता है क्यों server पे और यह आपका applets काम करता है browser पे. I hope it is clear. Now, अब हम बात करेंगे कि applets में क्या difference है और servlet में क्या difference है? HTML page में क्या difference है? तो सबसे पहले हम बताते हैं आपको servlet या applets ही पढ़ लोपाले. applets with their full byte code are transmitted to the browsers and executed within the browser's domain. So, यह applets जो होता है browser पे ही रन करता है. The JVM builds into the browser handles and executes of the byte code. So, यह सभी byte code को handle करने वाला browser होता है तो यह applets का यूज होता है. लेकिन servlet with their full byte code are they stored inside the server. अब बताओ server क्या होता है? I hope you know about it. Server web place होता है जहां पे हम अपने website के document को store कर सकते हैं and globally उससे repurchase कर सकते हैं कि कोई भी उससे access कर सकता है. उससे बोलते हैं server कोई ऐसा machine जो ऐसा environment create करें कि जहां पे अगर हम अपने project को रखते हैं तो globally सब किसी को access provide करा है. उससे बोलते हैं server. ओके छोड़ो इसके बारे में ज्यादा discuss नहीं करेंगे. आप already जानते होंगे. When the HTTP request arrives at the servers, the server executes and response is returned back to the browsers. तो यह क्या करता है कि आप जब भी request करते हो तो कहां जाता है server के पास और response उसका back कहां आता है browser के पास as a html page. Now, एप्लेट में क्या होता है कि has a well-defined user interface. अच्छी होती है and they can use Java GUI technology और यह GUI technology का यूजज करके इसे हम बना सकते हैं like awt, swing, etc, generate user interface components. So, इससे आप user interface design कर सकते हो, लेकिन servlet का अगर यूज कर रहे हो तो आप dynamically कुछ भी बना सकते हो. So, servlets are the executes invisibly behind the screen of the server. वो मतलब server के behind, यानि कि पीछे काम करता है and in hence their issue of the user is interface them. इससे ज़्यादा समझने की ज़रूत नहीं है next बताते हैं. So, applet have some restriction for the security region. For example, applet can't connect to the database. अब देखो, एक और बड़ा प्रोब्लम की आपका जो applet है, वो cannot connect it with the database. वो database से connect नहीं हो सकता, access नहीं कर सकता, system काम नहीं कर सकता. And the file system, it cannot generate any network connection other than server from which it has been downloaded. और कोई भी server connection generate नहीं कर सकता. Applet, biggest drawback. And serverlet don't have any restriction. It can do anything. So, serverlet कुछ भी कर सकता है. So, prefer करो serverlet. You don't want to learn applet. Okay, now, why serverlet is required? क्यों जरूरत है serverlet? क्यों पढ़ोगे तुम? To provide dynamics behavior to our website. क्यों वाल dynamics behaviors के लिए तुम पढ़ोगे serverlet? नहीं बहुत सरे advantages के लिए है. As you know, HTML can only be used to design the UI. Okay, good. मतलब की बता रहा है की, HTML can be used to only design the UI. UI मतलब user interface. HTML की थुरू कर सकते हैं, page. and it can be used to generate a user interface. Okay, and elements of our application can accept input data. Okay, good. But HTML has no way to process the data. It does not know what it has to do with this data and how to generate the next response. लेकिन HTML बहुत इनोसेंट होता है. ये नहीं जानता है की कैसे process करना है data को, कैसे data को लेना है और कैसे response देना है. generate करना है. इसलिए हम बोलते हैं, HTML only for the representation. It can't do anything action. Okay, why servlet is required? This is where servlet comes into the pictures. Thus, the servlet is the pieces of the Java code. ये Java code ही होता है. and lives on the server. इसके थुरू आप अपने server पे live हो सकते हो, अपने website को ले करके. gets called by the HTML page. HTML को call भी कर सकता है servlet. fetch the data sent by the HTML page. HTML से जो भी data जाएगा उसे receive भी कर सकता है. process it. communicate with the database. और database से बात भी कर सकता है. उसे use भी कर सकता है. Okay, generate the response as HTML file. and returns it. और response HTML file generate भी कर सकता है. उसे return भी कर सकता है. and apart from this, so many operations can perform this servlet. So, आप servlet को इजी मतलो, पाहुत website में उजोती है. So, this is called dynamic space generation. and which is the main responsibility of the servlet. और ये सारी चीजे, main responsibility है servlet का. Okay, हम अब समझते हैं कि pictorial, pictorial requirements. मतलब हम कहा सकते हैं कि एक कैसे जरूरत मन्द है. For example, हमारा एक computer है. हम यहाँ पर बैठे हुए हैं, और यहाँ यह मेरे पास browser है, मेरे system के पास, और हम यहाँ से एक request कर रहे हैं. YouTube.com So, YouTube.com request किये हैं, इसके पास यह server के पास, यूर जावा कोड जो आपका प्रोग्राम है, YouTube का लिखा हुआ यहाँ पे, वो server और लेडी लाइव है. यह है container, container रखा हुआ है, container के पास web server है, web server के अंदर container, container के अंदर आपका code रखा हुआ है. तो यहाँ पे कुछ process हो करके, YouTube.com call होगा, और सीधे generate होगा response, and back to your browser, we can say this. So, जैसे कि आप YouTube पे request करते हो, तो कुछ video आपको response के थुरू आता है, और आप उसे watch करते हो. That is called dynamics, requirement, या we can say servlet reaction responsibility. Okay, servlet container क्या होता है? Container मतलब होता है कुछ चीजे रखने वाला, कुछ थैली, कुछ bucket, कुछ डीबा, जो आपकी कुछ चीजों को रख सके, उसे बोलते हैं container, तो servlet does not have a main method, क्योंकि इसके पास main method नहीं है, तो कहां से start करेगा अपना program run होना? method like regular java program, they are totally under the control of the another special java code, called as a servlet container, तो आपका जो program है, यह run सुरो होता है, एक servlet container के थो, वहाँ से run होना सुरो होता है, न कि main method से, main method से कब होता है, जब आप simple code को execute करते हो, जो function base होता है, तो वहाँ पे आप कह सकते हो, कि main method से start होता है, लेकि यहाँ पे container का भरपूर यूज होगा, एंड container हो होता है, जहाँ पे आपका code पूर रेस्टोर है, ओके, वेन द वेब सर्वर लाइक एपाचे, इस git request for the servlet, इस दर्स नोट डारेक्ली hand over, इस servlet rather than this request is transfer to the servlet container first, सो कह रहा है कि आपके पास अगर करोगे, और जब अपने project को deploy करोगे, तो इनके बासी करोगया, तो एक याँ देंगे, आप एक ऐसा environment देंगे, जो हाँ पे आप अपने program को live कर सकते हो, उसे बोलते हैं, servlet container, it is the servlet containers, which give request to the servlet and take response from it and send to the client, मतलब कि servlet container request लेता है, उसे process करता है और response के रूप में client को send कर देता है, यानि कि जो request किया था, उसे send कर देता है, a servlet container is responsible for the managing the life cycle of the servlet, container का बहुत यूज है, life cycle का भी maintain करता है, mapping a URL to the particular servlet and ensuring the URL and request has the correct access of the right, कहां पे आप request कर रहा हो, proper जगा पे भेज़ता भी है, हम इस diagram से समझेंगे कि कैसे होता है, so servlet request and response model, for example, आपके पास ब्राउजर है, आपने अपने मुवाइल से सर्च किया, http.youtube.com so youtube request आया, यहाँ पे, यहाँ से request गया, यहाँ पे, यहाँ से request गया, servlet container के पास, यहाँ पे request को क्या किया गया, processing किया गया, तो आपके code के पास गया, यानि कि servlet के पास गया, servlet के पास response जने ट हुआ, and यह response जने ट होने के बाद, फिर से आपके data को भेज दिया गया, आपके ब्राउजर के पास, तो आप देख लेते हो कि हाँ, मैंने जो सर्च किया था, ओ मुझे मिल गया, so that is called searching process, and request response model also, I hope it is clear for you, step required for the developing, is servlet, आप किसी servlet को कैसे develop कर सकते हो, बहुत अच्छी बात है, servlet होता क्या है, servlet का क्या requirement है, कहां use करोगे, और उसे कैसे develop करोगे, so inherit the required interface and classes, अगर आपको माल लेते हैं, अगर प्रोग्राम करना है, तो प्रोग्राम करने के लिए कुछ basic step होते हैं, उसे फलो करके आप अपने project को develop कर सकते हो, servlet के थो, so inherit the required interface and classes आपको करना पड़ेगा, okay, override the necessary method, कुछ methods हैं जिसे आपको override करना पड़ेगा, compile the code, create the deployment descriptor, create the appropriate directory structure under the web server, place the dot class file, start the web server and open the browser and request the servlet, so आप इस step को follow करके, आप एक project बना करके, एक छोटा सा application बना करके, आप deploy करकर के, आप testing कर सकते हो, इस step को follow करके, next, inheriting the required interface and classes, so in order to design a servlet, we have to create a public class, which must inherit an interface called servlet, तो आपके पास एक servlet interface है, जिसे आप inherit करोगे, और available in the package javadex.servlet, इसके पास available है, and this interface has five methods, which are get servlet info, get servlet config, init, service and destroy, यह आपको method को override करना पड़ेगा, और जैसे कि आपने दिखा यहाँ पे, methods of the servlet interface, having a destroy method, get servlet config, get servlet info, init and service, यह सभी method के बारे में आप पढ़ लो, it's very necessary, and sबी interview में यही question पुछा जाता है, कि servlet के पास कितने method हैं, और कैसे यूज करते हैं, उसका life cycle बताओ, so these are the all interview questions, I hope it is clear for you, thank you so much for watching my video, but subscribe करना और लाइक करना मन छोड़ना, अगर तुम forget कर दिये, तो next video नहीं मिलेगा, thank you so much, हुआँ नहीं मिलेगे पूग करता हैं, कि पास करते हैं,